कांग्रेस नेता राहुल गांधी की bharat jodonyayYatra जल्द ही यूपी में एंट्री करने वाली है और ऐसे में राहुल गांधी की इस भारत जोड़ो न्याय यात्रा के जरिए कांग्रेस को 80 लोकसभा सीटों पर कहीं ना कहीं एक बड़ा फायदा मिल सकता है, क्योंकि देखा गया कि भारत जोड़ो यात्रा के जरिए वह बड़े-बड़े वोट बैंक को साधते हुए नजर आए थे, लेकिन इस बार यहां पर akhilesh yadav को क्या कुछ बड़ा फायदा मिलेगा, इस पर सभी की नजरें टिक चुकी हैं। और ऐसे में देखा जाए तो मुश्किलें कहीं ना कहीं बढ़ती हुई नजर आ सकती हैं, चुनौती कहीं ना कहीं बन सकते हैं राहुल गांधी केंद्रीय मंत्री smriti irani के लिए। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल केंद्रीय मंत्री smriti irani जो साफ तौर पर राहुल गांधी को चुनौती देती हुई नजर आती हैं, जो साफ तौर पर कहती हैं कि राहुल गांधी ही हैं जो अमेठी से भाग जाते हैं, लेकिन हम तो चुनौती देने के लिए यहीं बैठे हुए हैं। और ऐसे में राहुल गांधी को लेकर यूपी कांग्रेस से जो प्रदेश अध्यक्ष हैं अजय राय, उनका साफ तौर पर कहना रहा है कि ज्यादा से ज्यादा संभावना है कि राहुल गांधी अमेठी से ही चुनाव लड़ेंगे। तो क्या राहुल गांधी अमेठी से ही चुनाव लड़ना पसंद करेंगे? क्योंकि मांग तो ये तक उठ चुकी है कि एक बार फिर से राहुल गांधी को वायनाड से ही चुनाव लड़ने चाहिए। लेकिन दूसरी ही तरफ यहां पर चर्चा का विषय reabarelli सीट भी है। मालूम हो कि कांग्रेस से पूर्व अध्यक्ष sonia gandhi राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन राजस्थान से भर चुकी हैं और ऐसे में अब सवाल यहां पर ये उठ रहे हैं क्या priyanka gandhi reabarelli से चुनाव लड़ेंगी या फिर राहुल गांधी। लेकिन अगर राहुल गांधी अमेठी से चुनाव लड़ते हैं तो क्या वह इस बार जीत हासिल कर पाएंगे या फिर नहीं। आपको बता दें कि bharatjodonyayyatra के जरिए अब राहुल गांधी सपा प्रमुख akhilesh yadav के साथ मिलकर एक बड़ी रणनीति बना रहे हैं। दावे किए जा रहे हैं कि अमेठी से akhilesh yadav rahulgandhi के साथ इस यात्रा का हिस्सा बनेंगे और यहीं पर सीट शेयरिंग को लेकर अहम फैसला लिया जाएगा। अमेठी सीट हो चाहे reabarelli सीट हो, दोनों ही सीटों का दौरा akhilesh yadav भी कर चुके हैं। अब देखना होगा कि smriti irani को क्या वाकई में राहुल गांधी चुनौती दे पाएंगे, क्योंकि अब यहां पर अखिलेश और राहुल की जोड़ी बनती हुई भी नजर आएगी। और ऐसे में 80 लोकसभा सीटों में से 65 पर मांग रही akhilesh yadav की, लेकिन बाद में वह 30 से 35 पर, आ, मानते हुए नजर आए। लेकिन आने वाले समय में देखना होगा कि 2004 से लेकर देखा गया कि राहुल गांधी लंबे वक्त तक अमेठी से सांसद रहे, लेकिन क्या इस बार वह smriti irani को टक्कर दे पाने में कामयाब होंगे, क्योंकि राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री के लिए भी गले की फांस तक बन चुके हैं, पीएम पद की दावेदारी के लिए भी खुद को आगे कर चुके हैं। अब देखते हैं कि आने वाले समय में smriti irani और राहुल गांधी में अमेठी से एक बार फिर से तगड़ी भिड़ंत देखने को मिलेगी या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।